लो जी, आ गई है ताज़ी hari matar और गेहूं के आटे से बनने वाला बहुत ही शानदार नाश्ता। Hello guys, tasty home cook में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम जो नाश्ता बनाने जा रहे हैं ये बहुत ही चटपटा है और कम सामग्री में बनने वाला है। इस नाश्ता को बनाने के लिए जो भी सामग्री लगेगी वो आपके किचन में ही मिल जाएगी बहुत ही आसानी से। और नाश्ता बहुत ही लाजवाब है, बड़े से लेकर छोटे तक सभी को ये बहुत पसंद आने वाला है। तो आप लोग इस रेसिपी को एक बार घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। तो इस नाश्ता को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये गेहूँ का आटा गुथा हुआ लिया था और इसे बेल करके छोटी छोटी यहाँ पर हम जो है पूड़ियाँ तैयार कर लेंगे कटोरी से कट करके। उसके बाद इसे हमें फिर से बीच से कट करना है ताकि ये छोटी छोटी पट्टी तैयार हो जाए, क्योंकि इस नाश्ते को हम एक नया डिज़ाइन देने वाले हैं इसलिए। तो सारी तैयारी हो चुकी है, चलिए अब हम स्टफिंग बना लेते हैं। स्टफिंग बनाने के लिए मैंने लिया है डेढ़ सौ ग्राम फ्रेश ताज़ी hari matar. सर्दियों के मौसम में मार्केट में बहुत ही मात्रा में hari matar अवेलेबल होती है, तो इस नाश्ते को बनाना तो बनता है। अगर आपको नहीं मिल पाती है hari matar तो कोई बात नहीं, आप फ्रोजन hari matar से भी इस नाश्ते को बना सकते हो। उसके बाद एक पैन गर्म होने के लिए रखा है मैंने और इसमें एक चम्मच रिफाइंड ऑयल ऐड करेंगे। गैस का फ्लेम लो रखेंगे। ऑयल गर्म होने के बाद आधा चम्मच जीरा ऐड किया है मैंने। एक हरी मिर्ची बारीक चॉप करके इस्तेमाल करेंगे। एक बार मिक्स कर देंगे और फिर इसमें हम ऐड कर देते हैं hari matar. hari matar को मिक्स करते हुए एक से डेढ़ मिनट तक पकाएंगे। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे पानी ताकि hari matar अच्छे से बॉईल हो सके। तो पानी मैंने यहाँ पर ये चाय वाले कप से आधा कप इस्तेमाल किया हुआ है। साथ में हम ऐड कर देते हैं आधा चम्मच नमक। नमक डालने से मटर जल्दी बॉईल हो जाएगी और मटर में नमक का स्वाद आ जाएगा। कैप लगा के इसे हम चार से पाँच मिनट पकने के लिए छोड़ देते हैं जब तक कि मटर अच्छे से पक ना जाए। उसके बाद मटर को मिक्स करिए और चम्मच से दबा के चेक कर लेंगे कि मटर अच्छे से पक चुकी है कि नहीं। ये देखिए मटर दबने लगी है, मतलब अच्छे से पकी हुई है। अब हमें मटर को जो है हल्के हाथों से प्रेस करते हुए मैश कर लेना है। तो मैं यहाँ पर ग्लास का इस्तेमाल कर रही हूँ। ग्लास को अच्छे से पकड़ के और इस तरीके से आप मैश कर लीजिए, या फिर आप चाहें तो आलू मैशर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। साथ में लिया है मैंने यहाँ पर आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसी के साथ ऐड करेंगे आधा चम्मच जीरा पाउडर। सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। हमें स्टफिंग में बहुत ज़्यादा मसाला इस्तेमाल नहीं करना है। दो मिनट तक मिक्स करने के बाद हरी धनिया ऐड करेंगे और हमारी ये स्टफिंग बनकर तैयार हो चुकी है। आइए अब हम एक मसाला तैयार करेंगे जिससे कि हमारा नाश्ता और जो है चटपटा और स्पाइसी बनेगा। तो एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रखा है मैंने और इसमें एक चम्मच रिफाइंड ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल गर्म होने के बाद एक चम्मच जीरा ऐड करेंगे। साथ में लिया है मैंने यहाँ पर एक चम्मच राई।
दोनों चीज़ जब अच्छे से क्रैश हो जाए तो इसमें हम बारीक चॉप की हुई प्याज ऐड करेंगे। प्याज को ऑयल में पहले मिक्स कर देते हैं। उसके बाद मैंने लिया है यहाँ पर एक हरी मिर्ची, बड़े टुकड़े में जो है मैंने चीरा लगा करके इस्तेमाल किया हुआ है। मिक्स करेंगे और एक से डेढ़ मिनट तक पकाएंगे। जैसे ही आप देखें कि प्याज आपकी हल्की सी सॉफ्ट हो गई है, इसमें हम टमाटर का पेस्ट ऐड करेंगे। सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे, गैस का फ्लेम लो रखेंगे और ढक करके इसे हम पकने के लिए छोड़ देते हैं। आइए अब नाश्ता बनाना शुरू करेंगे। स्टफिंग हमारी ठंडी हो गई है, थोड़ा सा स्टफिंग लेंगे, एक पट्टी के ऊपर रखेंगे और दोनों किनारे पकड़ के ऊपर की तरफ हम हल्का सा प्रेस कर देंगे तो ये तिरछा जो है चिपक जाएगी। उसके बाद हल्के हाथों से प्रेस करते हुए चिपकाना है और दोनों किनारे को पकड़ के एक दूसरे से प्रेस कर देना है, तो इस तरीके से डिज़ाइन बनकर तैयार हो जाती है। देखने में बहुत ही प्यारी लग रही है ना, और बनाने में भी बहुत ही सिंपल सी ये डिज़ाइन है, तो आप इसे बना सकते हो आराम से। चलिए अब इसे हमें पकाने की ज़रूरत है, तो हम इसे जो है भाप में पकाएंगे। एक मैंने यहाँ पर लिया हुआ स्टैंड और इसमें रख दिया है सारे नाश्ते को। जो हमने मसाला पकने के लिए रखा था वो भी हमारा पक चुका है, लगभग छः मिनट का टाइम हो रहा है। कैप उठाया है मैंने और हमारा यहाँ पर पेस्ट अच्छे से पक चुका है। अब इसमें हम ऐड कर देते हैं एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर। नाश्ते को और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए मैंने लिया है पास्ता मसाला। पैकेट से इस्तेमाल कर रहे हैं तो आधी पैकेट यूज़ करिएगा और चम्मच से ले रहे हैं तो एक चम्मच। मसाले को मिक्स करने के बाद ऐड करेंगे हम एक गिलास पानी। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। थोड़ा सा hari matar ऐड करेंगे। इसी के साथ यहाँ पर लिया मैंने आधा चम्मच नमक, आप स्वाद के अनुसार नमक कम ज़्यादा कर सकते हैं। हरी धनिया ऐड करेंगे। सभी मसाले को मिक्स कर देते हैं। इसके ऊपर से हम नाश्ता जो है पकने के लिए रख देंगे। नाश्ते को हमें ढकना है तो मैंने यहाँ पर ये थाली का इस्तेमाल किया है। थाली से हम ढक करके इसे आठ से दस मिनट पकने के लिए छोड़ देंगे। लगभग दस मिनट का टाइम हो रहा है, मैंने कैप उठाया है और ये नाश्ता हमारा अच्छे से पक चुका है। अब नाश्ते को हमें बाहर निकाल के रखना है और जो नीचे मसाला पक रहा था उसे मिक्स कर देते हैं। मसाला भी अच्छे से पक चुका है, सारा पानी निकल गया है, हल्का हल्का सा ऑयल दिखाई देने लगा है, तो इसमें हम नाश्ता ऐड करेंगे और मिक्स कर देंगे। नाश्ते को मिक्स करते हुए तीन चार मिनट तक पकाएंगे ताकि जो भी एक्स्ट्रा पानी हो मसाले से वो निकल जाए। हरी धनिया ऐड करेंगे, एक बार फिर से मिक्स कर देंगे। और genhu ke aate hari matar से बना हुआ ये चटपटा स्पाइसी और एकदम चटाकेदार नाश्ता बनकर तैयार हो चुका है। इसे आप लोग घर पे ज़रूर बना के ट्राई करिएगा, बहुत ही स्वादिष्ट है ये और एक बार आप इसे बनाएंगे तो आपको ये बहुत ही पसंद आएगा। अगर आप लोगों को ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलती हूँ मैं आप लोगों से एक नई रेसिपी में। Bye guys.